नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. दोस्तों, इस समय मैं खड़ा हूं पंजाब के मुख्यमंत्री के आवास स्थान के बाहर। दोस्तों, इनके आवास स्थान के बाहर जो रोड है, इस पर 1980 से पब्लिक की आवाजाही पर रोक लगा दी गई थी। पिछले दिनों हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर किया कि आम पब्लिक के लिए ये आवाजाही के लिए खोला जाए, क्योंकि उससे क्या होगा कि पीछे जो नवा गांव है और उसके साथ लगते कुछ एरियाज़ में बहुत भारी रश रहता है, उस रश को डाइवर्ट करने के लिए इस रोड को खोलने के लिए हाई कोर्ट ने इजाज़त दे दी गई थी। एक मई को आधे घंटे के लिए ये रोड खोला गया, क्योंकि उसके लिए ये ऑर्डर हुआ था कि सुबह सात बजे से लेके आम वर्किंग डेज में शाम के सात बजे तक ये रोड खुला रहेगा। लेकिन अगले ही दिन क्या हुआ कि पंजाब गवर्नमेंट और चंडीगढ़ प्रशासन ने मिलकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की और इस रोड को फिर से बंद कर दिया गया। उसके पीछे का कारण बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी पर्पस पर्पस को लेकर ये रोड बंद किया गया है, क्योंकि मुख्यमंत्री आवास जो है वो बिल्कुल रोड के ऊपर है। अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो नया गांव और उसके ऊपर के बहुत सारे गांव के लिए ये जो सड़क है ये चंडीगढ़ को कनेक्ट करती है। यहाँ से जाने के लिए अगर हमने सेक्रेटरिएट जाना है, रॉक गार्डन जाना है, लेक पर जाना है, राजभवन जाना है या इस एरिया में जाना है, इवन मंडी, सब्जी मंडी सेक्टर 26 जाना है, तो यहाँ के लोगों के लिए ये रोड सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल रोड था। लेकिन 1980 के दहाके में जब पंजाब का माहौल ख़राब हुआ तो इस रोड को परमानेंटली बंद कर दिया गया। और अब जब हाई कोर्ट में ये रोड खुलने का फैसला हुआ था तो यहाँ के जो स्थानीय वसनीक थे, स्थानीय लोग थे, उनमें उनमें खुशी की लहर थी। उनको लगता था कि ये रोड एक शॉर्टकट में रोड रहेगा, अदरवाइज़ बहुत घूम कर जाना पड़ता है लोगों को। इवन सेक्रेटरिएट पर भी आना हो तो लोगों को बहुत घूम कर आना पड़ता था। तो अब फिर से वही बात हो गई कि सुप्रीम कोर्ट से एक नया ऑर्डर आया जिसके अंतर्गत अब फिर से ये रोड बंद कर दी गई है। अगर स्थानीय लोगों की बात करें तो लोगों का ये कहना है कि हरियाणा के जो मुख्यमंत्री है उनके घर के सामने से रोड जो जाती है वो आम पब्लिक के लिए रोड खुली है, तो फिर ये रोड बंद क्यों है?